कभी बाड या सूके के हालातों के चलते अपनी पूरी उपज को खो देने वाले किसानों के लिए अब प्रदारमंत्री फसल बीमा योजना रहत ले कर आई है मदपदेश में बड़ी संख्या में किसान अब रभी और खरीट की फसलों का बीमा कराकर इसका लाब ले रहे हैं अब इन किसानों को अपनी फसल के सडने या नश्ट होने के बाद अपना जीवन यापन करने की चिंता से मुक्ते मिल गई है खंडवा दिले में भी किसान इस योजना का लाब ले पा रहे हैं और आसानी से बीमा की रकम मिल जाने के कारण उनकी परिशानिया भी कम हुई है हम सरकार को और हमारे मानि मुक्यमंत्री जी को हम बहुत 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 उनके अभारी हैं अच्छा पासा मिला हमको भी में के और सारे योजना मिले। बहुत बुरी स्तीती थी किसान की एहने बीमा ने मिलता था और कोई फचल कमुआवजर मिलता था कुछ भी नहीं मिलता था अब मनि मैंन्यम न्रेण मौदी जी ने सारी सुधाया दिये हैं किसान सुखी हैने और खुछ हैने खंडवा जिले के कर्शिवी भाग के अधिकारियों का भी कहना है कि यह योजना किसानों के लिए महतपूल्ण है जिले में इस वर्ष 63,000 किसानों को बीमा का लाब मिल रहा है और अभी तक 148 करोड रुपे की राशी किसानों के खाते में डाली जा चुकी है खिले के अंदर इस वर्ष 63,000 किसानों को बीमा का लाब मिल रहा है और अभी तक 148 करोड रुपेया शाशन के माध्यम से खरीब 16-17 का पैसा शाशन से हमें प्राप्त हो चुका है और पूरी राशी जो है अभी तक 148 करोड राशी किसानों के खाते में अभी जा रही है किसानों की आय को दोगुना करने और उनकी चहरे पर चिंता की लकिरों को कम करने के उद्धिश से शुरू की गई इन किसान हितेशी योजनाओं ने देश भर में लाखो किसानों और उनके परिवारों के जीवन इस्तर में बढ़ोतरी हुई है और ये प्रयास लगातार जारी है